Hello and welcome. In this video we will discuss about modifications of stem. और modification of stem में आज हम डिस्कस करेंगे underground modification of stem की। तो Underground मॉडिफिकेशन का क्या मतलब है? जो भी मॉडिफिकेशन stem में हो रहा है वो अंडर द ग्राउंड हो रहा है, मतलब सॉइल के नीचे चलने वाला मॉडिफिकेशन है ये stem का, इसीलिए हम इसको Underground modification of stem बोलते हैं। तो ये मॉडिफिकेशन होते क्यों है? प्लांट को फूड स्टोरेज करने के लिए, कभी-कभी वेजिटेटिव प्रोपगेशन और सपोर्ट के लिए भी। तो ये इसमें हम चार कैटेगरी पढ़ते हैं, tuber, rhizome, corm और bulb. तो किस लिए प्लांट में मॉडिफिकेशन हो रहा है? सबसे पहले फूड स्टोरेज के लिए। फूड स्टोरेज खुद के लिए, हमारे लिए फूड स्टोरेज नहीं है ये, उनके प्लांट के खुद के लिए फूड स्टोरेज होता है, जिससे कि वो एडवर्स कंडीशन को झेल पाए। दूसरा वेजिटेटिव प्रोपगेशन। वेजिटेटिव प्रोपगेशन के लिए भी कभी-कभी प्लांट में ये मॉडिफिकेशन होते हैं। और तीसरा कभी-कभी सपोर्ट के लिए भी होते हैं। तो अब हम देखते हैं कि ये किन-किन कैटेगरी में आते हैं। तो tuber हमेशा फूड स्टोरेज वाला मॉडिफिकेशन है। rhizome और corm को हम दोनों कैटेगरीज में पढ़ते हैं, ये फूड स्टोरेज भी करते हैं और वेजिटेटिव प्रोपगेशन में भी हेल्प करते हैं। और bulb जो आता है वो प्लांट के सपोर्ट के लिए होता है, ये लीफी स्ट्रक्चर को सपोर्ट देने के लिए होता है, इसलिए bulb एक फूड स्टोरेज नहीं है, ना ही ये वेजिटेटिव प्रोपगेशन में हेल्प करता है, बल्कि ये सपोर्ट करता है लीव्स को, जिसे हम एज अ onion और garlic खाते हैं। तो इनमें कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं और इसमें अंदर क्या-क्या कैटेगरीज हम देखते हैं वो सब हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Underground modification of stem में tuber की। तो Underground मॉडिफिकेशन में सबसे पहले बात करते हैं tuber की। तो tuber में दो एग्जाम्पल हम पढ़ते हैं, एक potato और दूसरा यैम। तो यैम एक ब्राउन कलर का ऐसा राउंड सा स्ट्रक्चर होता है, जिसे कभी-कभी सब्जी भी बनती है तो गले में खुजली सी लगती है। तो यैम और potato दोनों tuber के एग्जाम्पल है। अब अगर इसकी बात करें potato की, तो potato का स्ट्रक्चर अगर आपने कभी फार्म वगैरह में देखा हो तो नीचे ऐसे stem की ब्रांचेस निकली होती हैं इस तरह से, और इन ब्रांचेस के टिप पे ये स्वेलन स्ट्रक्चर होता है जिसे हम tuber बोलते हैं। तो potato ऐसे ग्रो करते हैं, नीचे ये ब्रांच गई, ये भी stem ही है Underground, और ये टिप पे जाके स्वेलन हो जाता है फूड स्टोर करके, तो इसको हम बोलते हैं tuber. अब tuber के स्ट्रक्चर की अगर बात करें तो आपने देखा हो तो आलू पे इस तरह से कुछ स्कार निकले होते हैं जिसे हम नोड भी बोलते हैं, और इन्हीं नोड पे जब आलू थोड़े दिन रखा हुआ हो जाता है तो इस तरह से आपने बड निकलती हुई देखी होंगी। ये बड जो होती है ये न्यू प्लांट ग्रो हो रहे होते हैं। तो आलू में या potato में स्कार होते हैं, तो जब कभी नर्सरी वाले या फार्मर्स इनको ग्रो करते हैं तो ये इतना इतना पार्ट भी काट के लगा लेते हैं जिससे कि उन्हें एक प्लांट मिल जाता है। तो एक आलू से कई प्लांट भी ग्रो कर सकते हैं।
अब आलू कभी रखा होता है घर में और उसमें इस तरह से आपने बड निकलती देखी होंगी, तो आपने उसको छू के अगर देखा हो तो उसकी हार्डनेस चली जाती है और वो कुछ इस तरह से सूखा हुआ हो जाता है। क्यों हो जाता है इस तरह से? क्योंकि वो अपना स्टोर्ड फूड यूज़ कर रहा होता है इन बड्स को ग्रो करने के लिए, और जब ये बड ग्रो हो रही होती है तो इस स्टोर्ड फूड को यूज़ करके ग्रो करती है। तो ये हो गया tuber. क्या-क्या खास बात होती है tuber में? इसके स्ट्रक्चर में ये स्कार होते हैं जिनमें से बड ग्रो करती हैं और ये ही एक नोड कहलाती है। तो नोड जो एग्जाम्पल होता है वो stem का होता है। अगर नोड और इंटरनोड किसी प्लांट के स्ट्रक्चर में होती है तो उसको हम stem कैटेगरी में पढ़ते हैं, तो इसीलिए ये stem कैटेगरी में आते हैं। और tuber underground modification of stem है, किसके लिए? फूड स्टोरेज के लिए। तो ये हो गए ट्यूबर्स। अब नेक्स्ट हम देखेंगे rhizome. तो अब बात करते हैं Underground मॉडिफिकेशन में rhizome की। तो rhizome Underground modifications में किस लिए यूज़ होता है? स्टोरेज ऑफ फूड के लिए भी और ये वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के लिए भी यूज़ होता है। तो इसमें हम कौन-कौन से एग्जाम्पल देखते हैं? नोन एग्जाम्पल है जो वो है ginger और turmeric. अब इसका स्ट्रक्चर समझते हैं पहले। तो ये है ginger, आप देखो तो ginger में आप ये देख रहे हो जो ये नोट्स है और ये सब जो इसके निकल रही हैं, क्योंकि ये एक stem है तो ये ब्रांचेस निकल रही है। तो ये सब जितनी भी हम देख रहे हैं ये है ब्रांचेस ऑफ stem. अब इसी तरह turmeric भी होता है, ये आप turmeric देख रहे हो। तो turmeric जो हम घर में यूज़ करते हैं वो इसको सुखा के पाउडर कर लेते हैं। जब फ्रेश turmeric फार्म से निकलता है तो वो कुछ इस तरह दिखता है। तो इसमें भी आप देखो ये रही ब्रांचेस निकली हुई हैं। ये देखो मैंने एक फार्म से लिया था तो अभी ये छोटी है, ये निकल रही है, ये एक turmeric है। तो turmeric भी ginger की तरह ही ब्रांच में इस तरह से ग्रो होती है। अब ये जो rhizome है इसको हम दो कैटेगरीज में पढ़ते हैं, एक हॉरिजॉन्टल जो ग्रो करती है, दूसरी जो वर्टिकल ग्रो करते हैं rhizome. अब हॉरिजॉन्टल में तो हम ginger और turmeric देखते हैं और इसमें भी दो टाइप होते हैं, मोनोपोडियल और सिम्पोडियल। तो पहले समझते हैं ये मोनोपोडियल और सिम्पोडियल क्या होते हैं। तो horizontal rhizome में मोनोपोडियल का मतलब होता है, मोनो का मतलब है वन, तो एक ही मेन ब्रांच होगी और उससे अलग-अलग लेटरल ऐसे ब्रांच निकली हुई होंगी, जिसका एक एग्जाम्पल हम लोटस में देखते हैं। तो मोनोपोडियल में एक मेन ब्रांच और उससे ऊपर की तरफ लेटरल ब्रांचेस निकली होंगी। लेकिन अगर सिम्पोडियल की बात करें तो ये जो ब्रांचेस ग्रो हो रही हैं ये एक ही एक्सिस पे है। तो अब आप अगर इसका एक्सिस खींचना चाहो तो आपका ये ब्रांच भी आएगी, ये ब्रांच भी आएगी, ऊपर से ये भी आ रही है, हाफ ये नीचे है। तो एक एक्सिस अगर मैं बनाऊँ तो उसमें सारी ब्रांचेस आ रही हैं, इस तरह से ये ग्रो करता है। लेकिन अगर मोनोपोडियल की बात करें तो एक मेन ब्रांच होती है और उससे ऊपर की तरफ ये लेटरल ब्रांचेस निकली होती है। तो इसमें आते हैं लोटस। और सिम्पोडियल की बात करें तो इसमें ginger और turmeric हम देखते हैं।
अब दूसरे तरह के जो rhizome की कैटेगरी होती है वो है vertical rhizome. तो vertical rhizome में हम जो examples देखते हैं उसमें बनाना और पाइनएप्पल और कुछ फर्न के एग्जाम्पल भी हैं। vertical rhizome को हम रूट स्टॉक भी बोलते हैं। अब इसको रूट स्टॉक बोलने का क्या रीज़न है कि ये जब ग्रो होता है तो इस तरह से कुछ ग्रो होता है, तो ये रूट के स्ट्रक्चर की तरह ग्रो होता है, लेकिन ये रूट नहीं है क्योंकि इसमें नोड्स और इंटरनोड्स होती हैं। और सभी इन rhizome में हम स्केली लीव्स भी देखते हैं। तो आप, आप ये जो देख रहे हो, ये ब्राउन कलर के जो छोटे-छोटे आप देख रहे हो, ये सब स्केली लीव्स हैं। इसी तरह इस रूट स्टॉक में भी, जो कि vertical rhizome का एक एग्जाम्पल है, आप स्केली लीव्स देखते हो। तो ये बनाना और पाइनएप्पल में होता है और इसमें स्केली लीव्स और नोड्स और इंटरनोड्स होती है, इसीलिए इसको हम stem कैटेगरी में रखते हैं और इसको रूट स्टॉक भी बोलते हैं। तो हॉरिजॉन्टल अगर rhizome की बात करें तो उसमें हम दो एग्जाम्पल देखते हैं, ginger और turmeric, जो कि वाइडली नोन एग्जाम्पल है, लेकिन उसमें एक लोटस भी एग्जाम्पल आता है और जो किस कैटेगरी में होता है, मोनोपोडियल में। और अगर सिम्पोडियल की बात करें तो उसमें अगेन हम ginger और turmeric ही पढ़ते हैं। अब अगर vertical rhizome की बात करें तो उसमें बनाना और पाइनएप्पल के rhizome आते हैं और जिसको हम रूट स्टॉक भी बोलते हैं। और इन सभी स्ट्रक्चर में stem है क्योंकि इनमें नोड्स और इंटरनोड्स होती हैं और इन्हीं से ब्रांचेस ग्रो करती हैं, जो कि stem का एक कैरेक्टरिस्टिक है। तो ये हो गए Underground rhizome. तो अब फार्म में देखते हैं कि ginger और turmeric दिखते कैसे हैं। तो ये देखो, ये है एक turmeric का फार्म, ऐसा दिखता है turmeric. अब मैंने एक इसका प्लांट निकाला है, तो देखो इसमें जो आपको ये थिक सा स्ट्रक्चर दिख रहा है यही है turmeric. इसमें देखो ये नोड्स हैं और इसमें इन नोड्स के बीच में इंटरनोड्स है और ब्रांचेस भी निकल रही हैं। ये देखो ये इसकी ब्रांचेस भी निकल रही हैं साइड में। अब ये देखो आप, ये नीचे से इसमें एडवेंटिशियस रूट्स भी हैं, तो ये है turmeric. अब देखते हैं ginger. देखो ginger का फ्लावर कितना सुंदर होता है। ये ginger है और ये ginger का एक फार्म है। रेड कलर का फ्लावर होता है ginger का, बहुत सुंदर दिखता है। ये पूरा एक ginger का फार्म है। अब देखते हैं कि ginger कैसी दिखती है निकलने के बाद। तो देखो एक ginger भी निकली है, इस पे भी आप ब्राउन ब्राउन कलर के देखो तो ये स्केली लीव्स होते हैं और इसमें भी ऐसे ही नोड्स और इंटरनोड्स हैं जैसे कि हमने अभी turmeric में देखे थे। और ये है एक फ्लावर जिसमें नीचे ginger लगी हुई है। तो ginger और turmeric दोनों ही rhizome है, दोनों में स्केली लीव्स है, नोड्स और इंटरनोड्स है, जैसा हमने देखा।
तो Underground मॉडिफिकेशन में जो थर्ड कैटेगरी है वो है corm. अब corm में हम जो दो एग्जाम्पल देखते हैं, ग्लैडियोलस और कोलोकेशिया। तो कोलोकेशिया तो अरबी होती है जिसे हमने सबने देखा ही है, लेकिन ग्लैडियोलस के फ्लावर आपने बुके वगैरह में देखे होंगे। अगर बुके कभी नोट किया हो तो इस तरह के कुछ फ्लावर्स लगे होते हैं। तो जो उनका Underground stem होता है वो इस तरह का दिखता है, तो इसको भी हम corm कैटेगरी में पढ़ते हैं। अब कोलोकेशिया की अगर बात करें, जिसे हम अरबी भी बोलते हैं, तो वो कुछ इस तरह दिखती है जैसा कि ये आप देख रहे हो। तो ये है अरबी और ये है इसकी नोड्स, और आप बीच में ये जो ब्राउन ब्राउन स्ट्रक्चर से देख रहे हो इसको हम बोलते हैं स्केली लीव्स। अब इनका क्या मेन कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, एक तो इसमें हो गया नोड्स और इंटरनोड्स होते हैं इस तरह से, और बीच बीच में स्केली लीव्स होती हैं। अब ये स्फेरिकल शेप होते हैं, मतलब इस तरह से कुछ शेप होगी और नीचे थोड़ा सा आप देखोगे ऐसा बेस सा होता है, और यहाँ से ये वेजिटेटिव प्रोपगेशन में हेल्प करता है, क्योंकि तो यहाँ से कभी-कभी किसी किसी आप अरबी में देखो तो इस तरह से छोटा सा एक corm निकला होता है। तो ये स्टोरेज ऑफ फूड के लिए भी है और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में भी हेल्प कर रहे हैं। तो अभी तक जो भी हमने देखे थे वो स्टोरेज ऑफ फूड भी थे और वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में भी हेल्प कर रहे थे। अब कभी-कभी जब ग्लैडियोलस का एग्जाम्पल को हम डिस्कस करते हैं तो इसका अगर ये इसकी बात करें corm की, तो ये लगता है कि देखने में तो ये bulb जैसा है, लेकिन इसको corm बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अगर इसको कट करें तो इसका स्ट्रक्चर अंदर से अनियन की तरह नहीं होता है। देखने में ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे अनियन है, लेकिन इसका स्ट्रक्चर को कट करके अगर हम देखेंगे तो ये बीच में से सॉलिड होता है, जैसा हमें ये अरबी या कोलोकेशिया दिखती है। तो इसीलिए बोलते हैं कि ग्लैडियोलस corm में आता है, bulb में नहीं आता। तो ये थे corm जिसमें हमने ग्लैडियोलस और कोलोकेशिया पढ़े। नोड्स और इंटरनोड्स है, वेजिटेटिव प्रोपगेशन और स्टोरेज दोनों में हेल्प करता है। अब नेक्स्ट आता है bulb. तो Underground मॉडिफिकेशन में नेक्स्ट हम बात करते हैं bulb की। अब इसके examples में देखें तो अनियन, गार्लिक और लिलीज इसके एग्जाम्पल हैं। अब अगर इनके स्ट्रक्चर की बात करें तो जब हम अनियन को खाते हैं तो जो ये फ्लैशी सा जो पार्ट आप खाते हो वो होते हैं फ्लैशी लीव्स। और अगर इसके stem की बात करें जो मॉडिफाइड है वो होता है ये डिस्क लाइक स्ट्रक्चर। ये वाला stem नहीं है, ये जो डिस्क लाइक स्ट्रक्चर है ये इसका stem है, और इसमें क्योंकि ये stem है तो नोड्स और इंटरनोड्स होती है। अब यहाँ पे नीचे एडवेंटिशियस रूट निकली होती है। एडवेंटिशियस क्यों? क्योंकि ये stem से निकल रही है। बीच में यहाँ पे आप अगर देखो तो यहाँ पे होती है एक एपिकल बड जिससे शूट निकलता है। अब यहाँ तक जब ये Underground है तो ये जो लीव्स हैं ये है फ्लैशी। जब ये बाहर इस तरह से निकल आएंगी तो ये ग्रीन कलर की हो जाएंगी, और ये वही स्प्रिंग ओनियन है जिसे चाइनीज़ फूड में हम बहुत खाते हैं। तो स्प्रिंग ओनियन लीफ है प्लांट का, और अंदर भी जो आप ये जो Underground देख रहे हो ये भी फ्लैशी लीव्स होती हैं, इन्हीं में एपिकल बड भी होती है। तो ये हो गया onion का स्ट्रक्चर। और बाहर जो आप ये सूखा सा देखते हो, जो एक छिलका जिसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं स्केली लीफ। ये होती है इसकी स्केली लीव्स। अब ये तो हो गया onion का स्ट्रक्चर। इसका दूसरा एग्जाम्पल जो होता है गार्लिक, उसका भी सेम ही स्ट्रक्चर होता है। नीचे जो ये वाला पार्ट आप देख रहे हो ये है इसका stem, और ऊपर ये अगेन ये इसकी बड्स है या फिर आप बोलो इसकी फ्लैशी लीव्स हैं। तो ये bulb भी दो तरह के होते हैं, एक ट्यूनिकेटेड और नॉन ट्यूनिकेटेड। तो ट्यूनिकेटेड में सिंपल और कंपाउंड, और नॉन ट्यूनिकेटेड में कोई भी कैटेगरी नहीं है। तो ट्यूनिकेटेड की अगर बात करें तो दो कैटेगरी होती है, सिंपल और कंपाउंड। अभी सिंपल और कंपाउंड में क्या डिफरेंस है, पहले तो समझते हैं ट्यूनिकेटेड क्या होता है। ट्यूनिकेटेड का मतलब है किसी चीज़ का ड्रेस या कवर, उस चीज़ के ऊपर चढ़ा हुआ एक कवर है तो इसलिए बोल रहे हैं ट्यूनिक। अब लड़कियों की एक ड्रेस भी होती है ट्यूनिकेटेड जो ऊपर से नीचे तक कवर करती है, नी तक कवर करती है। तो इसी तरह ये bulb भी कवर के अंदर बंद है। अब किस तरह के कवर है उसमें भी दो कैटेगरी है, सिंपल कवर है, दूसरा कंपाउंड कवर है। तो पहले इनमें डिफरेंस समझते हैं। सिंपल कवर का मतलब है जैसे आप onion को देखो तो आप अगर बाहर वाला छिलका उसका हटा दो तो onion पूरा बाहर आ जाता है। कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर होता है onion का। अगर मैं पूरा ये स्ट्रक्चर को निकालना चाहूँ तो मैं ऊपर की ये स्केली लीव्स हटा दूंगी और onion पूरा बाहर आ जाएगा। तो ये हो गया सिंपल ट्यूनिकेटेड, मतलब एक ही उसमें ट्यूनिक है। अब अगर कंपाउंड की बात करें जिसमें कि गार्लिक आता है, तो गार्लिक को अभी कभी आपने देखा हो तो दो दो तरह के ट्यूनिक में बंद होता है वो। जैसे ये पूरा एक कवर है जिसमें पूरी गार्लिक बंद है। अब अगर इस इस कवर को भी मैं हटा दूं तो इसकी जो हर एक क्लब है वो भी एक कवर के अंदर बंद है। तो इसका मतलब इसमें कितने कवर हो गए, दो कवर हो गए। तो दो ड्रेसेस पहन रखी हैं गार्लिक ने, एक तो बाहर वाली ड्रेस जो पूरे क्लोव्स को ढके हुए है और हर क्लोव के ऊपर भी एक ड्रेस है जिससे कि हर क्लोव बंद है। तो अगर मुझे गार्लिक चाहिए तो मुझे दो दो कवर हटाने होंगे। तो ये हो गया कंपाउंड जिसमें दो ड्रेस पहन रखी है। अब अगर सिंपल की बात करें तो उसमें onion खाली एक ही ड्रेस पहने होता है या फिर उसमें एक ही कवर होता है। तो ये सिंपल और कंपाउंड bulb हो गए। अब नॉन ट्यूनिकेटेड मतलब कोई भी ड्रेस नहीं है, bulb जो होगा वो ऐसे ही होगा, उस पर ऊपर कोई भी स्केली लीव्स नहीं होंगी। तो ये हो गया नॉन ट्यूनिकेटेड। और इसमें कौन सा एग्जाम्पल आता है, लिलीज का। तो bulb में जो ये stem है जो आप यहाँ देख रहे हो, ये डिस्क लाइक स्ट्रक्चर, ये क्या काम कर रहा है, ये ना तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन कर रहा है और ना ही ये स्टोरेज ऑफ फूड है। तो इसका क्या काम है, इसका ये काम है कि ये जो लीव्स हैं, जो फ्लैशी लीव्स हैं, इनको सपोर्ट करना, ये इनको यहाँ पर सपोर्टिंग का काम कर रहा है। तो bulb में ना तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के लिए यूज़ होता है stem, ना ही ये स्टोरेज ऑफ फूड है, क्योंकि फूड तो स्टोर हो रहा है लीव्स में।
तो ये क्या काम कर रहा है, ये इन लीव्स को सपोर्टिंग का काम कर रहा है। तो bulb में ये मॉडिफिकेशन सपोर्टिंग के लिए होता है। तो चलो देखते हैं नॉन tunicated bulb कैसा दिखता है।
तो देखो मैंने ये लिली का एक प्लांट निकाला है और ये नॉन tunicated bulb है। कितना ग्लॉसी है bulb देखने में, लेकिन इसमें क्या फ़र्क है कि इसमें कोई भी ऊपर कवर नहीं है। ये लिली का एक प्लांट है, वाइट लिली। तो अब देखते हैं कि इसका स्ट्रक्चर कैसा है। ये बिल्कुल नॉन ट्यूनिकेटेड है, कहीं कोई कवर नहीं है और इसमें नीचे एडवेंटिशियस रूट आपको दिख रही होंगी और ये है इसका stem, modified stem. अब इसको कट करके देख लेते हैं। तो कट करने पे नीचे से देखो ये है इसका stem और इसे मैं कट करके निकालती हूँ तो इसमें एडवेंटिशियस रूट भी आपको दिख रही होंगी। तो इसका stem है ये, जैसा बिल्कुल अनियन में होता है उसी तरह का है ये। अब इसको बीच में से भी कट करके देख लेते हैं कि ये कैसा दिखता है अंदर से।
तो ये देखो इसमें बिल्कुल ऑनियन की तरह स्ट्रक्चर होता है, ऐसे ही फ्लैशी लीव्स हैं जैसे ऑनियन में होती है, ऐसे एक एक के बाद एक लेयर है। और bulb में फ़र्क बस इतना है कि इसमें कोई भी कवर नहीं है ऊपर। तो ये है लिली का नॉन tunicated bulb.
तो हमने इस वीडियो में modification of stem में Underground मॉडिफिकेशन देखे, जिसमें कि tuber, rhizome, corm और bulb थे। तो tuber में हमने potato और यम का एग्जाम्पल देखा जो कि स्टोरेज ऑफ फूड के लिए होते हैं। अगर rhizome की बात करें तो उसमें हमने कौन-कौन से एग्जाम्पल देखे थे? उसमें हमने दो एग्जाम्पल जो मेनली बात होती है, पहला था ginger और दूसरा turmeric, जो थे हॉरिजॉन्टल वाले rhizome. उसमें हमने vertical rhizome भी देखे थे, जिसमें कि हमने बात की थी बनाना और पाइनएप्पल की। और इसको क्या बोलते हैं, इसका दूसरा नाम भी हमने डिस्कस किया था, रूट स्टॉक, क्योंकि ये रूट की तरह दिखते हैं। और इसमें दूसरा एग्जाम्पल था पाइनएप्पल का। अब अगर इसमें भी हॉरिजॉन्टल में भी हमने दो कैटेगरी पढ़ी थी, मोनोपोडियल जिसमें हमने लोटस देखा था और सिम्पोडियल जिसमें हमने अगेन ginger और turmeric की बात की थी। corm में हमने दो एग्जाम्पल अगेन देखे थे जो कि थे हमारे कोलोकेशिया, जिसे कि हम अरबी भी बोलते हैं, और दूसरा ग्लैडियोलस, जिसमें हमने बात की थी कि ये दिखता bulb जैसा है लेकिन है corm. और ये दोनों rhizome और corm जो होते हैं ये दोनों स्टोरेज ऑफ फूड भी है और ये वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में भी हेल्प करते हैं। तो नेक्स्ट कैटेगरी जो हमने देखी थी modification of stem की, उसमें हमने बात की थी bulb की। तो bulb में हमने देखे थे ऑनियन और garlic. तो दोनों में ही जो डिस्क लाइक स्ट्रक्चर है वो होता है stem, modification of stem, और जो ऊपर ग्रो कर रही होती है वो होती है लीव्स।
जिन्हें हम फ्लैशी लीव्स भी बोलते हैं। अब ये जो stem होता है वो किस लिए होता है? इन लीव्स को सपोर्ट करने के लिए होता है। तो सपोर्टिंग का काम कर रहा है, यहाँ ना तो स्टोरेज का काम कर रहा है ना वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का। यहाँ किसका काम कर रहा है ये stem? सपोर्ट का काम कर रहा है। अब इसमें भी हमने दो कैटेगरी पढ़ी थी, ट्यूनिकेटेड और नॉन ट्यूनिकेटेड। तो नॉन ट्यूनिकेटेड में तो हमने लिलीज को देखा था और ट्यूनिकेटेड में अगेन दो कैटेगरी थी, सिंपल और कंपाउंड। सिंपल में जिसमें अनियन जो कि एक पूरा कवर से होता है और उसके अंदर ओनियन पूरा का पूरा ऐसे बाहर हो जाता है, और कंपाउंड में हमने बात की थी गार्लिक की, जिसमें हर एक क्लोव एक अलग ट्यूनिक में बंद रहता है और फिर ऊपर से हर क्लोव का एक कॉमन कवर होता है। तो सिंपल में एक ही कवर होता है, लेकिन कंपाउंड में अलग-अलग भी कवर होता है और एक कॉमन कवर भी होता है। तो ये हो गए underground modifications of stem. Thanks for watching.